आपका स्वागत है आपका यूज कर रहे हैं और जैसे ही चुनाव आएगा तो मैंने देखा है कि वो देख लेते हैं कि किस एरिया में कितना बोट हैं खास तोर से दलिस समधाय का बोट कहां पर हैं और आप विस्वास नहीं करोगे कि जब चुनाव का समय आता है तो उनका पता है क्या कीमत होती एक एक समधाय के बेखते की किमत ना पांच रुपय के हो जाती है और दारू सराफ है धोती है कमल है जैसे रैलियां आती है रैलियों में उनको सो सो रुपया में दो दो सो रुपया में लेके आया जाता है क्योंकि उनको ये लगता है कि चलो कोई बान नहीं हमारी एक दिन तो मेरे ख्याल से वह हमारी बात नहीं चुनाव कर जब समय आता है, मैंने देखा है, बहुत सारे गाओं में में मैंने देखा है, कि ड्रम का ड्रम रख दिया जाता है, सराप का और बोतले ढ़ेरों लगा दी जाते हो, सब को एक लंप खड़ा कर दिया जाता है, सब को बोला जाता है कि ये रहा आपका पाउज ये रहा आपकी बोतल और आपको जा करके बोट जो है न दूसरे दिन इस पार्टी को देना है और वो लोग देते हैं बोट उस पार्टी को तो मैं ये कहना चाहते हूं कि एक दिन की बोट की बज़े से वो लोग न अपना पांस साल का सत्य अनास कर लेते हैं और ऐसा नहीं करना चाहिए एक एक धोती से एक एक कमल से एक एक सराप के प्याले पी लेने से पांस साल का गुजारा नहीं होगा अगर पांस साल का गुजारा करना है तो उनको अपना सोच और अपनी बिबेक से काम करना पड़ेगा कि कौन सी पार्टी उन देखा होगा कि अभी तुगल का बाद में एक रविदास मंदिर तोड़ा गया, वहाँ पर उसमें बीजी पी चाहिती तो मेरे ख्याद से वो मंदिर नहीं तोड़ा जाता क्योंकि सेंटर गौर्मेंट के जमीन पर वो था और वो चाहिती तो दुबारा से उसको बनवा सकते आपने हुना कांड देखा होगा, बुंदेल कंड में कितने सारे जो दलित समदाए के लोग हैं, जो कि कभी गाय के नाम पर कभी मोहले से अगर बरात अगर निकल के चले गए, घोड़ी में अगर बैठके चले गए तो वहाँ पर गोलिया चल जाती हैं, कोई दलित महिला अ अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब करें और घंची का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूरें, ताकि सबी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले